Understanding of render engine Evee. सबसे पहले हम यहाँ पे प्रॉपर्टीज पैनल में जाके कंफर्म कर लेंगे कि हम render engine Evee के साथ ही काम कर रहे हैं। यहाँ पे Evee सिलेक्टेड होना चाहिए। Evee सबसे फास्टेस्ट render engine है। हम इसकी प्रॉपर्टीज और इसका वर्किंग पैटर्न इस वीडियो में चेक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक क्यूब ऑलरेडी दिया हुआ है, हम इसी क्यूब के साथ रेंडर को चेक करेंगे। सबसे पहले हम शिफ्ट ए प्रेस करके एक प्लेन ऐड कर देंगे ताकि हमें इसका प्रोजेक्शन ठीक से मिल पाए। एस प्रेस करके इसको स्केलिंग कर लेंगे। यहाँ पे ऑलरेडी एक लाइट दी हुई है। जब हम यहाँ पे रेंडर प्रोजेक्शन में जाते हैं व्यू पोर्ट डिस्प्ले में, तो यहाँ पे हमें ऑलरेडी इसका रेंडरिंग दिखता है किस तरह से काम करेगा। अभी लाइट को जैसे ही हम जी प्रेस करके घुमाते हैं उसके मुताबिक उसका शेडो का डायरेक्शन चेंज होता है। लाइट को वापस उनकी जगह पे प्लेस कर देंगे। इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और कर लेंगे। यहाँ पे क्यूब को सिलेक्ट करके जी प्रेस करके ऊपर ले लेंगे थोड़ा सा, आर प्रेस करके इसको घुमा लेंगे थोड़ा सा। अभी हमारे पास एक लाइट तो ऑलरेडी है। अभी हम शिफ्ट डी प्रेस करके एक और लाइट जनरेट करेंगे और उसको दूसरी साइड पे रख देंगे ताकि दोनों साइड पे अपने को सिमेट्रिक प्रोजेक्शन मिल पाए। यहाँ पे ऑलरेडी लाइट्स है और लाइट्स की वजह से जो इफेक्ट हो रहा है वो भी हमें दिख रहा है। जब हम render engine में रेंडर प्रॉपर्टीज में यहाँ पे नीचे में जाएंगे तो वहां पे शेडो का ऑप्शन मिलेगा। शेडो पे क्लिक करते अपने को शेडो का ऑल द डिटेल मिलेगी। जैसे कि अभी क्यूब साइज, तो क्यूब साइज जितना पिक्सल हम बढ़ाएंगे उसके मुताबिक हमें उसका शेडो की डिटेल मिलेगी। जैसे कि यहाँ पे अभी 512 है, यहाँ पे सुपर जूम करने से हमें पता चलता है कि इसकी कंडीशन क्या है। जैसे हम इसकी साइज कम कर देंगे, जैसे कि 64 कर दी, तो ये पूरा का पूरा धुंधला हो गया, मतलब शेडो की डिटेल ठीक से नहीं मिल रही है। जैसे जैसे हम इसकी डिटेल बढ़ाते जाएंगे, जैसे 256 किया तो अच्छी डिटेल मिली। अगर सबसे ज्यादा 4K तक कर देंगे तो सबसे बेस्ट अपने को मिलेगा। पर हम हमेशा ही सबसे हाईएस्ट पे नहीं रख सकते क्योंकि ये आपके मशीन को स्लो करता है। जैसे ही इसका पिक्सल रेट बढ़ा वैसे वैसे आपके मशीन को स्लो करेगा। तो हम बाय डिफॉल्ट 512 ही रख देते हैं। यहाँ पे सॉफ्ट शेडो है, सॉफ्ट शेडो को अगर ऑफ कर देंगे तो ये हार्ड शेडो हो जाएगा और इसका हार्शनेस दिखने को लगेगा। जैसे 64 पे करते हैं तो ये और भी दिखेगा कि यहाँ पे हार्डनेस दिखने लगा। उसे वापस से 512 कर देंगे। हम सॉफ्ट शेडो ही रखेंगे ताकि थोड़ा रियलिस्टिक लगे।
यहाँ पे लाइट थ्रेशोल्ड का ऑप्शन है। लाइट थ्रेशोल्ड से क्या होगा कि यहाँ पे जो भी दो लाइट हमारी लगी हुई है अभी अभी हम पहले, सबसे पहले लाइट में जाके एक लाइट का कलर चेंज कर देंगे। अभी हमारी सिलेक्टेड लाइट ये है तो ये हम इसका कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जो भी कलर हमें चाहिए यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने कलर चेंज किया, लाइट का पूरा का पूरा रिफ्लेक्शन चेंज हो गया। अभी हम वापस से render Engine में जाएँगे और यहाँ पे जब हम चेक करेंगे कि लाइट थ्रेशोल्ड का मतलब क्या रहता है, तो कितने एरिया में लाइट प्रोपेगेट हो रही है। जैसे कि हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा डाउन करेंगे तो ये पूरी की पूरी लाइट गायब हो रही है। लाइट एक्चुअली में कहीं पे भी गायब नहीं हो रही, लाइट वहीं पे ही है, बस यहाँ पे इसका प्रोजेक्शन इस तरह से दिख रहा है। तो यहाँ पे हम लाइट को कम ज़्यादा कर सकते हैं, जहाँ पे भी आपको स्टेज शो ऐसा कुछ बनाना हो तो इसका यूज हम कर सकते हैं। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूरा का पूरा अंधेरा है। अगर रियलिटी में देखा जाए तो लाइट कभी भी इस तरह पूरी की पूरी डार्क नहीं होती, यहाँ पे कुछ ना कुछ रिफ्लेक्शन आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर ऊपर लाइट है तो लाइट सरफेस से टकरा के यहाँ पे थोड़ा सा प्रोजेक्शन तो करती ही है। अगर हम साइकिल में होते, साइकिल render Engine में, तो हमें इसका पता चलता, क्योंकि वहां पे रे ट्रेस इंजन है तो हमें पता चलेगा कि देखिए पूरा का पूरा ब्लैक नहीं हुआ, मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ लाइट का प्रोजेक्शन आ रहा है, जो लाइट इस सरफेस से टकरा के इस पे आ रही है। पर Evee में ये पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे ये फास्टेस्ट है, इसलिए ये सब लाइट ये कैलकुलेट नहीं करती। तो इसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन है, शिफ्ट ए प्रेस करेंगे और लाइट प्रोब में जाएंगे। लाइट प्रोब में इरेडियंस वॉल्यूम है, इरेडियंस वॉल्यूम पर क्लिक करते ही यहाँ पे हमें एक वॉल्यूम मिला। उस वॉल्यूम के अंदर जो भी रिफ्लेक्टेड लाइट होगी वो रेंडर कैलकुलेट करेगी। तो इसको एस पर प्रेस करके पूरा का पूरा एरिया कवर कर लेंगे ताकि हमें अच्छे से काम कर पाए। हमने पूरा का पूरा एरिया कवर कर लिया है। अभी हम लोग यहाँ पे इनडायरेक्ट लाइटिंग में जाएंगे, क्योंकि ये डायरेक्ट लाइटिंग नहीं है तो इसमें जितनी भी इनडायरेक्ट लाइटिंग आ रही हो, किसी भी सरफेस से टकरा के आ रही हो, वो सारी के सारी यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे बैक इनडायरेक्ट लाइटिंग करेंगे। देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा जो ब्लैक था वो व्हाइट हो गया। अभी यहाँ पे हम लोगों को अच्छे से अच्छा रेंडरिंग मिला। ये रेंडर और ये लाइट कैलकुलेशन अपनी स्टील इमेजेस के लिए ओके है, पर अगर हम इसका Animation बनाना चाहते हैं तो ये लाइट इफेक्ट काम नहीं करेगा। कैसे? तो यहाँ पे हम क्यूब पे क्लिक करके आपको दिखाते हैं कि जैसे कि यहाँ पे अभी इनडायरेक्ट लाइटिंग हमने इस पोजीशन के लिए कैलकुलेट किया हुआ है, तो ये कैलकुलेट हुआ है। अगर हम जी प्रेस करके क्यूब को साइड मूव कर देंगे तो यहाँ पे ब्लैक एरिया आना चालू हो जाएगा। मतलब कि ये पूरा का पूरा रेंडरिंग में ये, ये जिस पोजीशन पे उसका कैलकुलेशन हुआ है उसी पोजीशन पे वो काम करता है। अगर किसी और पोजीशन पे हम ले जाएंगे तो वो ठीक से काम नहीं करेगा, इसलिए इसका ये एक लिमिटेशन है।
अगर हम यहाँ पे दो लाइट्स है उसकी जगह एक सन ऐड करें, शिफ्ट ए प्रेस करेंगे और एक लाइट में सन ऐड करेंगे, उसको थोड़ा सा पोजीशन कर देंगे। अभी यहाँ पे हमारा सन है तो थोड़ा सा और इसको मूव करेंगे और अच्छे से इसे साइड में पोजीशन कर देंगे, दोनों लाइट्स को ऑफ कर देंगे। अभी इसको आर प्रेस करके रोटेट करेंगे। अभी यहाँ पे इसका डायरेक्शन ही सिर्फ इंपॉर्टेंट है क्योंकि डायरेक्शन से ही इसका काम होता है। अभी यहाँ पे हमने आर प्रेस करके इसकी साइड पे कर दिया तो यहाँ पे हमें इसका प्रोजेक्शन दिख रहा है। तो हम देख सकते हैं लाइट से कहीं ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में यहाँ पे अपने को शेडो मिल रहा है। अगर शेडो में जाके हम चेंजेस करेंगे तब भी हमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा। यहाँ पे यहाँ पे शेडो में जाके हम यहाँ पे इसका 64 करते हैं तब भी ये ज़्यादा इसमें डिफरेंस नहीं आया है। जैसे हम Evee में यू <coughs> नॉर्मल लाइटिंग में यूज़ करते थे उसमें काफ़ी डिफरेंस आ जाता था, पर इसमें इतना डिफरेंस नहीं आया। अगर हम इसको 4000 भी करेंगे तब भी इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। मतलब सन अगर होगा तो उससे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का अपने को रिजल्ट मिल रहा है। तो इसमें हमने Evee कैसे काम करता है और उसमें कौन-कौन सी क्वालिटी चेक करनी होती है, उसका ड्रॉबैक्स को कैसे हैंडल करें, वो सब हमने चेक कर लिया है।